ऑलवेज welcome साथियों, Digital class Hamesha aapke sath। विद्वानों, अपनी Generalknowledge की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है mechanicalengineering की सीरीज की तरह आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जब चाहें आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, आप चाहें तो फोटो कॉपी करा सकते हैं। आपका टाइम सेव करने के लिए हमारी तरफ से छोटा सा प्रयास है, आप अपने सुझाव हमारे साथ साझा कर सकते हैं। पिछली वीडियो में साथियों हमने जाना था गरम दल के नेताओं में प्रबल स्वतंत्रता संग्राम के महान नायकों में बाल गंगाधर तिलक और उनके बाद लाला लाजपत राय। अब नेक्स्ट आते हैं साथियों बिपिन चंद्र पाल पर, जिन्हें लाल बाल पाल के नाम से भी जाना जाता है, अक्सर आपने सुना होगा, यही नेता हैं वो। चलिए विद्वानों अब जानते हैं बिपिन चंद्र पाल के बारे में कुछ मुख्य बातें। ही डिस्कार्डेड ऑर्थोडॉक्स हिंदुइज्म, ये रूढ़िवादी हिंदुइज्म को छोड़ देते हैं साथियों जो पुराना चलता आ रहा था। एंड एंटर्ड ब्रह्मो समाज में एंट्री ले लेते हैं। एंड विजिटेड इंग्लैंड, और इंग्लैंड घूम के आते हैं साथियों, और उसी के साथ ही अमेरिका भी। He founded English weekly New India, ये साथियों इंग्लिश वीकली न्यू इंडिया की शुरुआत करते हैं, न्यू इंडिया प्रेस जारी करते हैं साथियों। He led the Swadeshi movement, ये स्वदेशी आंदोलन को चलाते हैं साथियों। He carried gospels of boycott, इस प्रकार घूम फिर कर ये आते हैं साथियों, सुसमाचार लेकर आते हैं, बायकॉट करते हैं, स्वदेशी आंदोलन चलाते हैं। National education, Swaraj and the passive resistance, he founded Vande Mataram. इस प्रकार साथियों बायकॉट, स्वदेशी, नेशनल एजुकेशन, स्वराज, इन सभी पर पैसिव रेजिस्टेंस, इन पर जोर देते हैं साथियों। और वंदे मातरम ये इसकी स्थापना करते हैं प्रेस की। वंदे मातरम में लेख लिखकर ये जनाक्रोश पैदा करते हैं। इस प्रकार इस, इनकी आवश्यकता पड़ती है तो इस प्रकार से अपने नए नए काम करते हैं, नए नए तरीका लेकर आते हैं। इसी क्रम में नेक्स्ट नाम आता है श्री अरविंदो घोष। ये कौन है साथियों, इनके बारे में जान लेते हैं। He passed ICS exam with record marks in Greek and Latin. ये साथियों आईसीएस एग्जाम पास करते हैं, अच्छे नंबर लेकर आते हैं ग्रीक और लैटिन में। ही हैड यूरोपियन अपब्रिंगिंग, ये कहाँ पले बड़े हैं साथियों, यूरोप में पले बड़े हुए हैं। He worked for secret societies in Bengal, ये कुछ गुप्त सोसाइटियों के लिए बंगाल में काम करते हैं और महाराष्ट्र में and Maharashtra. He started Bengali daily Jugantar, ये साथियों क्या करते हैं, बंगाली डेली जगंतार स्टार्ट करते हैं साथियों। जैसा आपको बताया था अपने अपने न्यूज़पेपर, अखबार, जो भी माध्यम है जो आक्रोश लेकर आए, जन आंदोलन करे, जनता को जागरूक करे, वो सब ये कार्य करते रहते हैं। He wrote seditious article in Vande Mataram, ये साथियों बिपिन चंद्र पाल के वंदे मातरम में भी कुछ विद्रोह विद्रोहजनक जो आर्टिकल होते हैं साथियों, जो अंग्रेजों के लिए विद्रोह हैं, हिंदुस्तानी के लिए अपना आंदोलन है, बगावत संबंधित या विद्रोहा विद्रोहात्मक डेली जगंतार में लिखते रहते हैं साथियों। He wrote seditious article in Vande Mataram में भी लिखते हैं साथियों। He was put to trial, इन्हें साथियों ट्रायल के लिए, परीक्षण के लिए पुलिस पकड़ ली जाती है या कहा जाए अंग्रेज गवर्नमेंट पकड़ ली जाती है। फॉर मनिकताला, कहाँ है साथियों? कलकत्ता में। यहाँ पर क्या हुआ था साथियों? बम धमाका हुआ था, बम कॉन्स्पायरेसी में इन्हें पकड़ लिया जाता है और ट्रायल पर ले लिया जाता है। ब्रिटिश गवर्नमेंट को किसी भी तरह से कोई साथियों नेता मिल जाए, कोई लीडर मिल जाए, एक्सट्रीमिस्ट फेज वाले मिल जाएं तो उन्हें पकड़ लेते थे साथियों। कोई भी झूठा सूठा केस लगाकर भी उन्हें फंसाकर और उन पर ज़बरदस्त टॉर्चर करते थे। उनका मुख्य उद्देश्य टॉर्चर करने के लिए उन्हें पकड़ते रहते थे। और अरबिंदो घोष पर तो बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर किया गया था, इन्होंने पॉलिटिक्स के संन्यास भी ले लिया था। उस समय अंग्रेज चरम सीमा तक कहा जाए हिंदुस्तान में चिपके हुए थे, दुबके घुसे हुए थे। उनके खिलाफ कोई भी आवाज़ उठती तो उसे दबाने की पूर फुल जोर ताकत लगा दिया करते थे। लेकिन आज इनके हम स्वतंत्रता सेनानियों के महान कार्य बड़े गर्व से पढ़ते और पढ़ाते हैं। सोचिए आप, हर लेवल पर गिरकर जो काम करते हो अपनी गवर्नमेंट को बचाने के लिए, उनके साथ पंगा लेना कितना मुश्किल समय रहा होगा उस समय। आज़ादी की कीमत शायद आज की नई पीढ़ी ठीक से समझ ना पाए, क्योंकि उन्होंने कभी गुलामी देखी नहीं है। लेकिन कर्जदार हैं हम उन महान सेनानियों के, उन महान देशभक्तों के, जिन्होंने ये दिन हमें स्वतंत्रता वाले ला कर दिए हैं। आप कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं साथियों, आपके लिए स्पेस अवेलेबल है। नेक्स्ट आते हैं साथियों अब The Partition of Bengal. चारों तरफ जैसा साथियों हम स्टडी करते आ रहे हैं, विद्रोह चल रहा है, आंदोलन चल रहे हैं, तो यहाँ पर अंग्रेज़ों को समझ में आ गया है कि इस प्रकार के आंदोलन हुए हैं तो ये एक साथ रहेंगे तो हमें जीने नहीं देंगे। अब वो क्या कर रहे हैं साथियों, अवसर तलाशते रहते हैं किस प्रकार से फूट डाली जाए, और यहाँ पर अभी भी चिपक कर रहा जा सकता है। तो साथियों इस प्रकार The Partition of Bengal, वो बंगाल का विभाजन कर देते हैं, ईस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल इस प्रकार से। एंड बाइकॉट, और साथियों उसी साथ बाइकॉट भी होता है एंड स्वदेशी मूवमेंट भी चलता है साथियों। बाइकॉट होगा फॉरेनर का या कहा जाए अंग्रेज़ों की चीज़ों का बाइकॉट करेंगे, स्वदेशी का प्रचार करेंगे साथियों, मूवमेंट चलेगा। 1905 से 8 तक ये चला था, बंगाल का विभाजन कर दिया था 1905 में। लेकिन उस समय साथियों हिंदू मुस्लिमों ने राखी का त्यौहार मनाया था, उन्होंने बताया था कि हमें कोई अलग नहीं कर सकता, इनके अलग करने से कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन फिर भी बातों में बहला फुसला कर ये फूट पाल कर विद्रोह आपस में या कहा जाए आपस में फूट डालकर बुराई की जड़ें डाल रहे हैं या बीज पटक रहे हैं जो आगे जाकर वृक्ष बनेंगे, उनके फल देखने को मिलेंगे हमको आगे चलकर। बाकी इस प्रकार की नीति इनकी आगे जाकर कामयाब भी होती है, बहुत सारे इस चुंगल में आ जाते हैं।
अब किस प्रकार से विभाजन कर रहे हैं साथियों? The government explain that it was done to stimulate the growth of under developed eastern region of Bengal. ये बताते हैं साथियों, यहाँ पर गवर्नमेंट बताती है इनको कि हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर प्रोत्साहित कर रहे हैं लोगों को ग्रोथ के लिए, जो अंडर डेवलप्ड एरिया है साथियों, ईस्टर्न रीजन है बंगाल का, उसको डेवलप करेंगे। But actually the main objective was to divide and rule, जैसा आपको बताया साथियों। लेकिन इनका मुख्य उद्देश्य क्या था साथियों? फूट डालकर राज करने का। लोगों को झांसा देते हैं कि हम एरिया को डेवलप करेंगे, जबकि एरिया ऑलरेडी एडवांस डेवलप्ड था। The most advanced region of the country at that time, उस समय वो था। The main reason, most advance था साथियों वो रीजन उस समय। The main reason for partition of Bengal was to destroy political influence of the educated middle class among whom the Bengali intelligentsia were the most prominent. इनका मुख्य उद्देश्य क्या था साथियों? पॉलिटिकल डिसयूनिटी करने का, क्योंकि बंगाल के लोग थे साथियों पढ़े लिखे, जो इस प्रकार से एक साथ हो जाते थे, एजुकेटेड थे मिडिल क्लास वाले, उनमें साथियों क्या किया जा रहा है, ये एक बंगाली इंटेलिजेंसिया बताया गया है साथियों, शिक्षित वर्ग नाम दिया है। उस समय ये मानते थे कि ये पढ़े लिखे लोग हैं, इनमें किस प्रकार से फूट डाली जा सकती है और यहाँ पर किस प्रकार से रूल रेगुलेशन इस्टेब्लिश किया जा सकता है, क्योंकि ये पॉलिटिकल इंटरफेयर करते रहते थे साथियों। अंग्रेज़ों को समझ में आ जाता था कि ये कुछ बहुत कुछ बदलाव कर सकते हैं, इनका एक रहना, एक साथ मिलकर रहना हमारे लिए खतरा हो सकता है, इसलिए ये यहाँ पर फूट डाल देते हैं। क्योंकि बंगाल में ये बंगाली इंटेलिजेंटेसिया जो ग्रुप था साथियों प्रभावी था, प्रोमिनेंट था। It also set up a communal gulf between Hindus and Muslim. और ये क्या करते हैं साथियों, धार्मिक या कहें सांप्रदायिक खाली खाई बना देते हैं हिंदू और मुस्लिमों के बीच में, कि हिंदू तुम्हारा भला नहीं चाहते, या मुस्लिमों से कहा जाए कि तुम हिंदुस्तान में माइनॉरिटी में हो, यहाँ पर जो पार्टी बनी हुई है इंडियन नेशनल कांग्रेस जो बनी हुई है सिर्फ हिंदुओं का भला चाहेगी, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, हम ही तुम्हारे लिए कुछ कर सकते हैं। तो इस प्रकार ये कुछ झांसा देते हैं और लोग इनके बहकावे में आ जाते हैं, तो पार्टीशन हो जाता है। लेकिन इसी के साथ ही यहाँ पर आंदोलन होता है या निंदा की जाती है साथियों इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा। The I N C unanimously condemned the partition of Bengal. ये बंगाल का विभाजन का विरोध करते हैं, जो कि ईस्ट पाकिस्तान बनता है साथियों उस समय, और बाद में आज वो बांग्लादेश है। ये कब होता है साथियों? 16 अक्टूबर 1905 में पार्टीशन हो जाता है। अब साथियों मुस्लिम लीग की शुरुआत होती है 1905 में, मुस्लिम लीग एग्जिस्टेंस में आती है साथियों इन दिसंबर 1906 में। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के नाम से भी इसे जाना जाता है। Was set up by Nawab Salimullah of Dhaka. Dhaka कहा जाए साथियों।
आजकल ये रीजन बांग्लादेश में है साथियों, वहाँ पर मुस्लिम लीग की स्थापना हो जाती है, क्योंकि इनको बता दिया गया था साथियों मुस्लिमों की आवाज़ के लिए कुछ अलग पार्टी चाहिए, ये मतभेद डाल दिए थे, तो इस प्रकार इसकी शुरुआत होती है। कोई पार्टी को शुरू करने के लिए बहुत सारे लोग होते हैं साथियों, दो चार पाँच, लेकिन उनमें से कुछ मुख्य नाम आ जाते हैं। तो इसमें से नवाब सलीमुल्लाह आता है। उन्नीस सौ तेरह के करीब आकर मोहम्मद अली जिन्ना आते हैं साथियों, इसमें जुड़ जुड़ जाते हैं। इसके साथ ही प्रेसिडेंट कौन होते हैं? इसके आगा खान प्रेसिडेंट होते हैं। इस प्रकार आप कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। अब आते हैं साथियों Calcutta session of INC, Indian National Congress का कलकत्ता सेशन होता है साथियों 1906 में, 1906। इसमें स्वराज की मांग की जाती है साथियों, स्वराज मुद्दा रखा जाता है under the leadership of Dadabhai Naoroji. Self government of Swaraj like that of United Kingdom. ये बताते हैं साथियों जिस तरह यूनाइटेड किंगडम में सेल्फ गवर्नमेंट चल रही है, इसी प्रकार अब हमें हमारी गवर्नमेंट चाहिए, स्वराज चाहिए। लेकिन साथियों इसी के साथ यहाँ पर कांग्रेस का आगे जाकर विभाजन हो जाता है, अलग-अलग पार्टों में बढ़ जाती है साथियों, डिवाइड हो जाती है। कांग्रेस डिवाइड होती है साथियों, सूरत स्प्लिट के नाम से उसे जाना जाता है। अब इसके लिए अंग्रेज इंतजार कर रहे थे और फिर से अटैक करते हैं साथियों भारतीय लीडरों पर। उन्हें फिर से यातनाएं दी जाती हैं, क्योंकि अब तक एकता बनी हुई थी, लेकिन अलग होने के बाद अब अंग्रेज़ों का दाव लग जाता है और हमला कर देते हैं। अब नेक्स्ट जानेंगे साथियों अगली वीडियो में। उम्मीद करते हैं अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप अपने सुझाव हमारे साथ साझा कर सकते हैं। हमारी ये हिस्ट्री वाली सीरीज जल्दी कंप्लीट होने वाली है। आप इस सीरीज़ से जुड़े हुए हैं साथियों, अपने अनुभव हमारे साथ साझा कर सकते हैं। आपने किस प्रकार से सीरीज़ एंजॉय की, कौन सा पार्ट आपको कैसा लगा, उसके बारे में आप कमेंट कर कर अवश्य बताएं। चाहे समय कोई सा भी हो, हम कमेंट पढ़ेंगे। आपका टाइम का उसमें फेरबदल होगा, आप कब कहेंगे हम कब सुनेंगे, ये समय तय करेगा। हो सकता है आप कुछ कहें भी नहीं और हम सुन लें, या हो सकता है आप कुछ कह दें हम सुन भी ना पाएँ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।